आप सभी को दीपों के इस पावन पर्व दीपावली की अनंत शुभकामनाएँ। ये पर्व दियों का त्योहार तो है ही, साथ ही हमारे सनातन धर्म का भी एक उज्जवल प्रतीक है, जो हमें धर्म, सत्य और प्रकाश की ओर जाने का संदेश देता है। तमसो मा ज्योतिर्गमय, अर्थात हे प्रभु, हमें अज्ञान के अंधकार से ज्ञान के प्रकाश की ओर ले चलो। दीपावली का पर्व इस श्लोक की जीवंत प्रस्तुति है। ये हमें सिखाता है कि चाहे जीवन में कितनी भी चुनौतियाँ हों, हम सत्य, धर्म और प्रेम का दीप जलाकर हर अंधकार को दूर कर सकते हैं। आज के दिन भगवान राम चौदह वर्षों के वनवास के पश्चात अयोध्या लौटे हैं। उनकी अयोध्या वापसी के साथ ये संदेश जुड़ा है कि जीवन में धर्म के पथ पर चलकर ही सच्चे सुख व शांति का अनुभव होता है। आज जब हम अपने घरों में दीप जलाते हैं तो आइए एक और दीप अपने हृदय में भी जलाएँ। एक ऐसा दीप जो हमारे भीतर की नकारात्मकता, क्रोध और द्वेष आदि को दूर कर दे। जैसे योग में शांति और संतुलन की साधना होती है, वैसे ही ये पर्व हमें आत्मा में स्थिरता और मन में शांति का दीप जलाने की भी प्रेरणा देता है। योग के माध्यम से हम अपने भीतर के उस दिव्य प्रकाश को पा सकते हैं जो सदा हमारे साथ है। जैसे श्रीमद् भगवद गीता में कहा गया है, सर्वधर्मे निधनम श्रेयः परधर्मो भयावह। अपने धर्म का पालन करना ही सच्ची विजय है। दीपावली हमें इस सत्य को स्मरण कराती है कि जब हम अपने सत्य और धर्म के मार्ग पर चलते हैं, तभी हम वास्तविक प्रकाश की अनुभूति कर पाते हैं। आइए इस दीपावली केवल अपने घरों में नहीं, अपितु अपने हृदय में भी प्रेम, संतोष और सहनशीलता के दीपों को रोशन करें और अपनी संस्कृति, अपने धर्म और अपनी परंपराओं को सम्मान देते हुए आगे बढ़ें। ये पर्व केवल बाहरी सजावट का नहीं, अपितु भीतरी जागृति का भी पर्व है। आप सभी को दीपावली के एक बार फिर हृदयपूर्वक शुभकामनाएँ। आपका जीवन सदा प्रकाश से भरा रहे, प्रेम और समृद्धि आपके जीवन में बसे और आप सदा धर्म और सत्य के मार्ग पर अग्रसर रहें। शुभ दीपावली।